पूरी सुरक्षा और एहत्याद के साथ इटली की कॉफी का सौध अब सागर में वो भी फास्ट फूट, चटपटी, चाट, शेक, जूस और आईस्क्रीम के साथ सागर जिले में कोरोना संक्रमित मरीज मिलने का सिलसला जारी है पिछले 24 घंटे में 22 नए लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव होने की पुस्ती हुई है जिसमें बुदबार को DSP हेटकॉर्टर और उनके परिवार के तीन सदस्द, इसके अलावा आर्मी छ्षेत के तीन जवान सहित, 13 लोग कोरोना संक्रमित पाए गए है गुरुबार को भी 9 लोग कोरोना पॉजिटिव आये हैं, जिले में अब कोरोना मामलों की संक्या 838 पर पहुँच गई है वही अब तक 41 लोगों की कोरोना वाइरस से मौत भी हो चुकी है सागर में अच्छी स्वास्त सुभीधाओं के चलते रेकवरी रेट भी बढ़ता जा रहा है अभी तक 633 लोग स्वास्त होकर घर जा चुके है 13 अगस्त को आई रेपोर्ट को लेकर डॉक्टर सुमित रावत ने बताया कि 6 पुरुष और 3 महिला कोरोना पॉजिटिव पाये गए हैं जिसमें राजीब नगर, मोहन नगर वार्ड से दो दो लोग, रामपुरा, सुभाश नगर, शाहपुर, बीना और खुराई च्छेत्र से एक एक पॉजिटिव मिले हैं आज जिनांक 13-8-2020 को गुंदिलखन मेडिकल कॉलेज की वायरोलोजी लेब और अन्य लेवों से जो रिपोर्ट प्राप्ट हुई है उसमें सागर से 9 लोगों की रिपोर्ट जो है वो कॉलिटिव पाई गई है पहले जो है 56 वर्षी पुरुष ये सुवाशनगर निवासी है दूसरी 38 वर्षी महिला ये रामपुरा वाड निवासी है तीसरी जो है 20 वर्षी महिला ये शैपुरा निवासी है इसके अलावा चौथे जो है 36 वर्षी पुरुष ये बीना निवासी है पाचवे जो हैं 41 वर्षी महिला मोहन नगर वाड निवासी है और इसके अलावा 47 वर्षी पुरुष ये भी मोहन नगर निवासी है इसके अलावा 70 वर्षी पुरुष जो है ये राजीब नगर निवासी है और 38 वर्षिय पुरुष ये भी राजीम नगर निवासी हैं और 9 जो हैं 86 वर्षिय पुरुष ये खुरई निवासी हैं इनका भोपाल गानी मेडिकल कॉलेज में इलाज चल रहा है तो ये आज के 9 पेशेंट हैं इसके इलावा जो आज 11 लोग जिनका इलाज चल रहा था झाल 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 पूरी सुरक्षा और एहत्याद के साथ इटली की कॉफी का स्वाद अब सागर में वो भी फास्ट फूट, चटपटी, चाट, शेक, जूस और आईस्ट्रीम के साथ कॉफी आनो दा इटालियन कॉफी शॉप पता अपस्रा कॉम्प्लाइक्स परकोटा तिराहा सागर मध्यप्रदेश